हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम टू आर चानल महविश किचन, डिलाइट इन एवरी बाइट आज हम बराने जा रहे हैं बर्दे केक, जिसके अंदर छुपा हुआ है सर्प्राइज इस केक की डेकोरेशन में जो भी समान इस्तमाल हुआ है, वो सब एडिबल है इसलिए आप इसे बेफिक्र होके इंजोई कर सकते हैं तो आईए ये सर्प्राइज से भरा हुआ फॉलन आइस्प्रीम केक बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले लेंगे केक और इसे लेवल करेंगे पहले डूम को कट कर लेंगे, उसके बाद केक के दो इक्वल लेयर्स कट करेंगे आज हम यूज कर रहे हैं 7 इंच कवानीला फ्लेवर्ड केक सूपर सॉप्ट लाइट एंड स्पंजी केक बनाने की पूरी रेसिपी का लिंक उपर आई बटन और इजे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है हमने दो केक को लेवल करके 4 इक्वल लेयर्स कट कर ली हैं अब एक कटर या कैब की हर्प से केक लियर को सेंटर में कट करेंगे इसी तरह तीन लियर्स के सर्कल कट कर लेंगे इन छोटे सर्कल को खाए नहीं इसे डेकोरेशन में आगे यूज करेंगे अब केक को लेवल करना शुरू करते हैं सबसे पहले सर्फिंग डिश पर लगाएंगे विब क्रीम और फ्रस्ट करेंगे ऐसा करने से केक अपे जगह से ही sneaking लेगा नहीं नेक्स्स टेप एक लियर पर ब्रस करेंगे शूगर सिरूप अब लगाएंगे विब क्रीम की लियर अब सेकेंड लेयर प्लेस करके सेम स्टेप रिपीट करेंगे फर्स्ट शुगर सिरफ ब्रश करेंगे सेकेंड वेप्रीम के लिए लगाएंगे अब थर्ड लेयर प्लेस करके शुगर सिरफ ब्रश करेंगे और उसके बाद क्रीम की एक लेयर स्प्रेट करेंगे यह हमने जेम्स, जेलीज, चॉकलेट्स और स्प्रिंकलर्स लिए हैं इसे केक के सेंटर में फिल कर देंगे केक को पूरा फिल करके फाइनल लेयर प्लेस करेंगे टॉप लेयर को भी शुगर सिरफ से ब्रश करेंगे अब विप्ट क्रीम से केक को कम्प्लीटली कवर करेंगे परफेक्ट केक डेकोरेशन के लिए ये स्टेप बहुत ज़रूरी है इस प्रॉसेस को कहते हैं क्रम कोटिंग क्रम कोटिंग करने के बाद जब केक डेकोरेट करेंगे तो केक के क्रम स्क्रीम में मिक्स नहीं होगे क्रम कोटिंग कंप्लीट करने के बाद केक को 10-15 minutes refrigerate करेंगे केक सेट हो गया है अब इसकी सेकेंड कोटिंग करेंगे वनिला फ्लिवर्ड विप क्रीम से केक के टॉप और साइड्स को क्रीम से evenly cover करेंगे केक के सेकेंड कोटिंग कमप्लीट हो गई है सर्विंग दिश को ग्लीन करते हैं और चलते हैं नेक्स टेप के तरफ अब लेंगे पिंक कलर विप क्रीम और इसे केक के टॉप पे स्प्रेड करेंगे विपिंग क्रीम को सॉफ्ट पिक्स बनने तक ही बीट करेंगे रिब बनाने के लिए आप क्रीम की जगा मेल्टे चॉकलेट भी यूज़ कर सकते हैं अब जो सर्कल्स हमने कट किये थे उसे छोड़ी-छोड़ी पीसेज में दोल लेंगे केक क्रम में थोड़ी से क्रीम डाल के मिक्स करेंगे और इसे आइस क्रीम कोन में फिल कर लेंगे आइस क्रीम को डिप करेंगे पिंक कलर विप्ट क्रीम में आइस क्रीम को इसक्रीम की हेल्प से केक के सेंटर में फिक्स करेंगे अब पाइपिंग बैग में फ्लावर नोजल लगा के प्लेन क्रीम फिल करेंगे और केक को डेकुरेट करेंगे केक की बेस लाइन को डेकुरेट करने के लिए पाइपिंग बैग में फिल करेंगे हाफ वाइट और हाफ पिंक विप्ट क्रीम और सेम फ्लावर नोजल से डेकुरेट करेंगे आइस्क्रीम को डेकुरेट करेंगे कलरफुल स्प्रिंक्लर से नेक्स्ट एड करेंगे थोड़े बड़े साइज के कलरफुल हार्ड और स्टार शेप के स्प्रिंक्लर्स केक के साइज पे भी स्प्रिंक्लर्स लगाएंगे और यह तयार है फ्रेटी फॉलन आइस्क्रीम केक टाइम टू रिबील दे सर्प्राइज आपको ये केक दिजाइन और अंदर शुपा सर्प्राइज कैसे लगा हमें कॉमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा थैंक्यू सो मच पर वाचिंग प्लीज लाइक एंड शेर दिस वीडियो और दों फोगेट तो सब्स्क्राइब तो आर चैनल See you in the next one!